हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लेके आया हूं आपके सामने फिर से Daily Dose ICT में। तो ICT का यहाँ पर एक बेसिकली कॉन्सेप्ट देखेंगे। तो आपने देखा होगा, सुना होगा वेब 1.0, वेब 2.0, वेब 3.0, ये क्या चीज़ है, इसको देखने की आज कोशिश करेंगे। तो उससे पहले अगर आप अनअकैडमी पे नहीं आए तो फॉलो कर सकते हैं मुझे, वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर फ्री क्लासेस बहुत सारी चल रही हैं, paper one as well as paper two public administration की। तो ये सारे के सारे बेनिफिट आपको वहाँ पर मिलने वाले हैं। तो चलिए Telegram Channel यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं for updates and your PDF of lectures के लिए। तो UGC net public administration है Telegram Channel का नाम, और लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। पेपर वन हो जाए आपका, पेपर टू है public administration N T U G C NET का, तो डेफिनेटली आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं प्रेपरेशन को। और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर कंप्लीट कोर्स चल रहा है और क्रैश कोर्स आने वाला है अप्रैल में, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर भी यहाँ पर चल रहा है हमारा कोर्स, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं नाइनटीन ऑफ मार्च से। तो यहाँ पर बेगी टेन यूज कर सकते हैं कोड टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए, और कोई भी प्लान यहाँ पर ऑप्ट कर सकते हैं, प्लस का या फिर आइकॉनिक का। शुरू करते हैं। तो वेब क्या है, वेब 1.0 क्या है, वेब 2.0 क्या है, वेब 3.0। तो बेसिकली अगर हम बात करें डब्ल्यू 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 की, वर्ल्ड वाइड वेब की, तो उसका इवोल्यूशन है। ये क्या है, इवोल्यूशन है। उसका पहली स्टेज जब हम कहते हैं इवोल्यूशन की, उसको कहते हैं वेब 1.0। तो याद रखना, इसके फीचर्स कई बार पूछे जा चुके हैं आपके NTA UGC NET के एग्जाम में। तो पहले बात करते हैं वेब 1.0 में, तो फीचर क्या है इसके। देखो, स्टैटिक पेजेस यहाँ पर होते थे, बिल्कुल स्टैटिक का मतलब हो गया बिल्कुल कि भाई आप उसको सिर्फ देख सकते थे, आप उसमें मॉडिफिकेशन एडिटिंग वगैरह कुछ भी नहीं कर सकते थे या उसको शेयर नहीं कर सकते थे, कुछ भी है। मतलब यहाँ पर हम सोच समझ सकते हैं कि भाई बिल्कुल शुरुआती दौर जो यहाँ पर डब्ल्यू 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 का यहाँ पर था। कंटेंट यहाँ पर सर्व किया जाता था सर्वर्स फाइल सिस्टम से, जैसा भी यहाँ पर कंटेंट था वो आप, आपके किसी एक कंट्रोल सर्वर से यहाँ पर क्या है आपको प्रोवाइड किया जाता था। और फ्रेम्स या टेबल्स की बात करें यहाँ पर यूज की जाती थी ताकि किसी भी एलिमेंट को पोजीशन किया जा सके किसी भी पेज पर। और पेज यहाँ पर जो है बिल्ड किए जाते थे, बनाए जाते थे सीजीआई टेक्नोलॉजी के साथ, कॉमन गेटवे इंटरफेस के साथ यहाँ पर। और होम पेजेस बेसिकली यहाँ पर होते थे वेबसाइट्स के। तो डब्ल्यू डब्ल्यू का जो डब्ल्यू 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 का जो यहाँ पर बेसिकली स्टेज वन है डेवलपमेंट का, वो है आपका वेब 1.0। तो इसके फीचर्स याद रखना, ये पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। वेब 2.0 बहुत इंपॉर्टेंट और प्रीवियसली पूछा गया है जी यहाँ पर PYQ में क्वेश्चन NTA UGC NET के एग्जाम में पेपर वन में यहाँ पर पूछा गया था, बिल्कुल आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। यहाँ पर यूजर जनरेटेड कंटेंट हो गया था कि जो यूज कर रहा है, यहाँ पर जो यूजर है हम आप हैं, हम क्या है कंटेंट जनरेट यहाँ पर कर सकते हैं। यूजेबिलिटी यहाँ पर इंटरऑपरेबिलिटी है यहाँ पर यूजर्स के लिए, बिल्कुल वो इंटरेक्शंस वगैरह कर सकते हैं यहाँ पर। पार्टिसिपेटिव सोशल वेब इसको हम कह सकते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। यहाँ पर जो वेब ब्राउजर है, वेब ब्राउजर टेक्नोलॉजी, उनको यूज किया जाता था।
डेवलपमेंट के लिए अगर यहाँ पर वेब 2.0 यहाँ पर हमने डेवलप करनी थी, जैसे एजेक्स आपका यहाँ पर है, जिसका फुल फॉर्म क्या है, एसिंक्रोनस जावास्क्रिप्ट एंड एक्सएमएल और जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क, ये यहाँ पर यूज किए जाते थे। और स्टूडेंट्स क्या कर सक, कर सकते थे यहाँ पर, they can make use of mobile phone to show an assignment to the professor. अगर यहाँ पर आप हार्ड कॉपीज नहीं भी ले गए हैं तो आप वेब 2.0 में जो है इतनी फैसिलिटीज आपको हो गई थी कि भाई आप क्या कर सकते हैं, असाइनमेंट्स को अपने फोन में दिखा सकते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट थी। और फीचर्स इसके देख लेते हैं वेब 2.0 के क्या है। फ्री है क्लासीफाई करने के लिए, कोई भी इंफॉर्मेशन की आप इंफॉर्मेशन को क्लासीफाई कर सकते हैं, किसी भी जो भी जिस भी तरह की आपके पास इंफॉर्मेशन है। डायनामिक कंटेंट यहाँ पर आपका होता था बिल्कुल। और इंफॉर्मेशन यहाँ पर क्या है, इवेल्युएशन और ऑनलाइन कमेंटिंग के थ्रू यहाँ पर फ्लो करती थी। सेल्फ यूजेज के लिए डेवलप किया जाता था इसको, यहाँ पर इंफॉर्मेशन को। और वेब एक्सेस की बात करें तो from a traditional internet user, क्या होता था कि जो ट्रेडिशनल इंटरनेट यूजर है, यूजर बेस है, वहां से आपने वाइडर या फिर वाइड वैरायटी ऑफ यूजर्स की तरफ बढ़ना है। बहुत सारे जिसमें सोशल प्लेटफॉर्म्स आपके इंक्लूड हो जाते हैं। मेजर टूल्स यहाँ पर क्या है, पॉडकास्टिंग है, ब्लॉगिंग है, टैगिंग, आजकल तो व्लॉगिंग भी हो जाती है, ठीक है। तो सोशल नेटवर्किंग जिसमें आपका फेसबुक आता है आपका, ठीक है। सोशल मीडिया यहाँ पर है, ब्लॉग्स, विकीज, विकीपीडिया जो होता है वो सारे के सारे इंक्लूड इसमें होते हैं। कह सकते हैं कि वेब 2.0 में काफी ज्यादा डेवलपमेंट हो गई थी आपके डब्ल्यू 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 जो भी यहाँ पर है। तो वेब 3.0 की बात करें, थोड़ा सा एडवांस हो गया, थोड़ा सा एडवांस हो गया। यहाँ पर ये रेफर करता है इवोल्यूशन ऑफ वेब की, जहां पर ऑल्टरिंग ऑफ वेब को यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, वेब को ऑल्टर कर सकते हैं इनटू ए डेटाबेस पे। तो डेटा यहाँ पर क्या है, ओन नहीं किया जाता है बल्कि शेयर किया जाता है। फीचर क्या है, सीमेंटिक वेब यहाँ पर है। सीमेंटिक वेब का मतलब हो गया क्रिएट करना, शेयर करना, कनेक्ट करना यहाँ पर कंटेंट को through search and analysis based on understanding the meaning of the words. कह सकते हैं कि भाई यहाँ पर बिल्कुल फ्रीली आप यहाँ पर शेयर कर सकते थे, शेयर कर सकते हैं बेसिकली आज की डेट में यही चल रहा है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें, एआई, ये बिल्कुल आज की डेट में यहाँ पर प्रिवेल्ड है। तो web being more intelligent to fulfil the needs of the users, यहाँ पर आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लाया गया था। आप देख सकते हैं रोबोटिक्स की बात करें हम तो इसी में आता है वेब 3.0, यानी कि थर्ड जो स्टेज यहाँ पर इवोल्यूशन की है डब्ल्यू डब्ल्यू ई की। थ्री डी ग्राफिक्स की बात करें, कंप्यूटर गेम्स, ई कॉमर्स, ये सारा सारा इसी स्टेज में हुआ। कनेक्टिविटी की बात करें, नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस यहाँ पर है कनेक्टिविटी का, मतलब कह सकते हैं आप फोर जी, अब तो खैर फाइव जी यहाँ पर आ रहा है, तो वो सारी की सारी चीजें यहाँ पर इंक्लूडेड हैं। एम आपकी यूबिक्विटी है, यूबिक्विटी का मतलब क्या हो गया, कंटेंट क्या है आपका एक्सेसिबल है बहुत सारी एप्लीकेशंस के द्वारा। Every device is connected to the web, मतलब अगर आपके फोन में इंटरनेट है, आपके लैपटॉप पीसी में इंटरनेट है, तो आप बिल्कुल वेब के साथ कनेक्टेड यहाँ पर हैं और सर्विसेज यहाँ पर that can be used everywhere, कहीं पर भी आप यूज कर सकते हैं। तो ये 3.0 यानी कि थर्ड स्टेज जो वर्ल्ड वाइड वेब की यहाँ पर इवोल्यूशन की है, उसमें ये सारी चीज, सारी चीजें इंक्लूड है।
और लाइव स्ट्रीम्स इसमें आप कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी डेवलपमेंट्स यहाँ पर हमने देखी वेब 1.0, 2.0 एंड 3.0। तो आई होप आपको थोड़ा सा समझ आ गया होगा। मैंने बिल्कुल शॉर्ट में आपको सारी चीज़ें समझा दी हैं। तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं unacademy plus भी। यहाँ पर अगर आप Public Administration पढ़ना चाहते हैं तो Telegram Channel ज्वाइन जरूर करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। UGC NET public administration भी आप सर्च कर सकते हैं। So guys thank you very much for joining. And plus में आना चाहते हैं तो बेगी टेन यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर कोड। और अगर फ्री क्लासेस भी एक्सेस करना चाहते हैं तो फ्री क्लासेस एक्सेस करने के लिए भी आप कोड यूज़ कर सकते हैं बेगी टेन। और सुबह क्लास होती है पेपर वन की nine thirty A M daily, Monday to Monday Monday to Saturday. तो कल हम करने वाले हैं एनवायरनमेंट के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सुबह साढ़े नौ, बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री क्लास है, बस बेगी टेन कोड यूज करना है आपने फ्रीली क्लास को एक्सेस करने के लिए। So thank you very much for joining guys, bye bye, take care, all the best.